जब मैंने पहली बार राधिका से मुलाकात की तो मुझे पता चला कि आनंद ने अपनी आत्मा की साथी, अपनी परफेक्ट कंपेनियन को ढूंढ लिया है और मुझे एक और बेटी मिली जिसे मेरी तरह नृत्य से प्यार है। राधिका, हम तुम्हें खुले हाथों और बाहों के साथ अंबानी बेटी के रूप में स्वागत करते हैं। तुम सिर्फ आनंद के साथी ही नहीं हो, लेकिन एक प्रिय पुत्री, बहन, मौसी, काकी, मामी और हम सबकी जिंदगी की रोशनी के रूप में। अनंत, तुम हम सभी के लिए भगवान की देन हो। मेरा दिल प्यार और गर्व से भर जाता है। आप सबसे छोटे हैं पर सबसे बड़े दिल वाले हैं। आप सबसे दयालु हैं पर सबसे मजबूत संकल्प वाले हैं।
लोग मुझसे पूछते हैं, आनंद ने वंतारा कब शुरू किया? मुझे नहीं लगता कि कोई शुरुआती तारीख है, ये हमेशा से ही उसके दिल में रहा है। उन्होंने वर्षों में इस संस्था को और अधिक औपचारिक बनाने में सक्षम रहे हैं। मुझे यह देखने का सौभाग्य मिला है कि अनंत और उनकी टीम ने इस दृष्टि को साकार करने के लिए अपने दिलों और आत्माओं को कैसे समर्पित किया है। किसी ने मुझसे एक बार कहा था, जब आप एक साथी ढूंढते हैं तो आप वास्तव में क्या पाते हैं? आप जो वास्तव में पाते हैं वह है किसी को अपने जीवन का गवाह बनाना। इस धरती पर एक अरब से अधिक लोग हैं और एक जीवन वास्तव में क्या मायने रखता है? लेकिन जब तुम किसी को ढूंढते हो तो आप किसी ऐसे व्यक्ति को वादा करते हो जो सब कुछ की परवाह करे। अच्छे, बुरे, सुंदर, साहसी, दुखद, सामान्य। तुम कहते हो कि मैं तुम्हें हर दिन देखूंगा, तुम्हारा जीवन अनदेखा नहीं जाएगा क्योंकि मैं इसे नोटिस करूंगा। तुम्हारा जीवन अनदेखा नहीं जाएगा क्योंकि मैं इसे देखूंगा। आनंद, तुम्हारे सुंदर जीवन का साक्षी बनना मेरे लिए एक आशीर्वाद है। आनंद और मैं इस स्थान को अपने दिल के इतने करीब आप सभी के साथ साझा करने में इतने भाग्यशाली हैं। Jamnagar यह सिर्फ यह दिखाने का उदाहरण नहीं है कि भारतीय उद्योग कितना विस्तृत हो सकता है, ये यह दिखाने का उदाहरण है कि एक मानव हृदय कितना विस्तृत हो सकता है। आनंद के दादाजी श्री धीरूभाई अंबानी ने यहाँ विश्व का सबसे बड़ा टाउनशिप खोलने का सपना देखा था। यहाँ की सबसे बड़ी रिफाइनरी थी जिसे मुकेश अंकल ने बड़ी सटीकता से साकार किया और नीता आंटी ने एक जीवंत टाउनशिप और हरित पट्टी का निर्माण किया जो कभी बंजर जमीन थी। इसने अनंत को अपने जुनून को पूरा करने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा कैनवास दिया। हमारे परिवार की तीन पीढ़ियों ने मिलकर Jamnagar के लिए समर्पण किया है और हमें आज इसे आप सभी के साथ साझा करने का गर्व महसूस हो रहा है। हमारे उत्सवों का हिस्सा बनने के लिए एक बार फिर धन्यवाद।
ये थी राधिका अंबानी की Emotional Speach जो मुकेश अंबानी को काफ़ी इमोशनल कर गई। ऐसी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।